नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आरके क्लासेस में। दोस्तों देखते हैं gs paper 2 का क्वेश्चन आज का कैसा है। कल का हम लोगों ने देखा था, तो चलिए इसको देखते हैं। पहला प्रश्न देखिए क्या कहता है, क्या आप इस वक्तव्य से सहमत हैं कि हमारे संविधान ने एक हाथ से मौलिक अधिकार दिए हैं किंतु दूसरे हाथ से उन्हें वापस ले लिया है? वहीं अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद एक गैर प्रभुता संपन्न विधि निर्मात्री संस्था है, इस कथन की समीक्षा कीजिए। अगला प्रश्न है कि भारतीय राजनीतिक दलीय व्यवस्था राष्ट्रोन्मुखी न होकर व्यक्ति उन्मुखी है, इस तथ्य को बिहार राज्य के परिप्रेक्ष्य में स्पष्ट कीजिए। यह प्रश्न हम लोगों ने तैयार किया था। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है। नेक्स्ट है कि ई शासन से आप क्या समझते हैं, ई शासन को लागू करने में बिहार की स्थिति का वर्णन कीजिए। सेक्शन टू की अगर बात करें तो कहता है कि भारतीय कृषि में उन्नीस सौ इक्यानवे से समृद्धि एवं उत्पादकता की प्रवृत्तियों की व्याख्या कीजिए। बिहार में कृषि उत्पादन और उसकी उत्पादकता को बढ़ाने के लिए क्या व्यवहारिक उपाय किए जाने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, देखते हैं इसको हिंदी में। भारत में आर्थिक सुधारों के बाद के काल में आर्थिक नियोजन की प्रासंगिकता की विवेचना कीजिए। इस संदर्भ में समझाएँ कि किस प्रकार राज्य और बाजार देश के आर्थिक विकास में एक सकारात्मक भूमिका का निर्वाह सकते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उपक्रमों की नई परिभाषा बताएँ। भारत में औद्योगिक वृद्धि की गति को तीव्र करने व आत्मनिर्भर भारत अभियान की सफलता को सुनिश्चित करने में इन उपक्रमों की भूमिका का आलोचनात्मक मूल्यांकन करें। क्वेश्चन नंबर एट, बिहार में तीव्र आर्थिक विकास में मुख्य बाधाएँ क्या हैं? इन बाधाओं को किस प्रकार से दूर किया जा सकता है? भारत में मेक इन इंडिया मोदी सरकार द्वारा शुरू किया गया, यह एक प्रकार का स्वदेशी आंदोलन है। इस आंदोलन को गति देने के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की भूमिका सदोहरण विस्तार से विवेचना करें। काफी अच्छा प्रश्न है ये।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है कि वर्तमान परिदृश्य में देश के प्रमुख मुद्दे हैं। बढ़ती हुई जनसंख्या, उच्च स्वास्थ्य जोखिम, घटते हुए प्राकृतिक संसाधन और घटती जा रही कृषि भूमि। इन चारों क्षेत्रों में से प्रत्येक के लिए कम से कम चार वैज्ञानिक प्रयासों की चर्चा कीजिए, जिन्हें आप लागू करना चाहेंगे। ये क्वेश्चन तो देखने में काफी इजी लग रहा है, लेकिन घुमा सकता है। आगे का देखते हैं। कहता है कि बिहार लगातार बाढ़ तथा सूखे की प्राकृतिक आपदाओं का सामना करता रहा है। इन आपदाओं के पूर्वानुमान तथा प्रबंधन में विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका हो सकती है? अपने उत्तर को प्रायोगिक उदाहरणों द्वारा समझाएँ। अगला है, कोविड नाइन्टीन की स्थिति के कारण उत्पन्न हुई नौकरियों पर संकट की स्थिति को नियंत्रित करने तथा राष्ट्र के विकास की गति को बनाए रखने के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका निभा सकते हैं, इस पर विस्तार से चर्चा कीजिए। उम्मीद है दोस्तों आपने प्रश्न को देखा होगा। वीडियो को अगर आप देख रहे हैं तो इसे लाइक करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मेंस की प्लेलिस्ट में आपको कई सारे वीडियो इस प्रकार के मिल जाएँगे। धन्यवाद।